तो अंदर घुसते ही आपको मिल जाएगी यहाँ पार्किंग, गाड़ी हमने लगा दी है यहाँ अपनी, और उसके बाद आगे की तरफ चलेंगे। बिल्कुल पार्किंग के बिल्कुल सीध में जाके आपको लेफ्ट साइड में, मैं चलो रास्ता दिखाता हुआ चलता हूँ आपको। ओए व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल आप सभी के, I hope सब ठीक ही होंगे। तो हम आ गए एक नई जगह पे आपको लेकर, बिल्कुल अच्छी जगह पर, हिडन जैम बोल सकते हैं इसको। अभी बिल्कुल हाल फिलहाल में ही नया चालू हुआ है। तो अभी हम हैं आर्कियोलॉजिकल पार्क मेहरौली, ठीक है। तो वहाँ बहुत ही बेहतरीन जगह अंदर Restaurant खुला है, इसके अंदर काफी बड़े बड़े मतलब मकबरे हैं। जैसा कि मैंने पार्किंग से आपको बताया था कि पार्किंग का वहां पर निकल के तो थोड़ा सा आप आगे आएंगे तो ये फूल मंडी है, बिल्कुल यहाँ से आपको ये रास्ता आपको पड़ जाएगा। यहाँ से क्रिस क्रॉस करके अंदर की साइड जाएंगे। भाई पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो रहा है, तो मैं भी आपको अंदर लेके चलता हूँ, पूरी चीजें दिखाता हूँ आपको। जैसा कि देख सकते हैं हम अंदर आ चुके हैं। तो भाई इतने एरिया में ये फैला हुआ है पूरा, इसके बारे में लिखा हुआ है। भाई बहुत पुराना हो चुका है तो ये मिट गया है, बाकी थोड़ी बहुत आपको चीजें दिख रही होंगी। मेहरौली आर्कियोलॉजिकल पार्क, तो ये ऐसा कुछ दिखता है यहाँ से। अभी नया बन रहा है ये, और गार्डन देख रहे हैं आप कितना बेहतरीन अभी से ही आपको दिख रहा होगा इसमें कैसा आने वाले टाइम पे होने वाला है। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया है। मैं अंदर ले चलता हूँ अभी आपको अंदर की चीज़ें, अंदर में तो भाई अलग चीज़ है वो दिखाता हूँ। तो जैसा कि मैं गाइस आपको बता दूं कि ये आर्कियोलॉजिकल वालों ने संभाल लिया है इस पार्क को अब। तो भाई बड़ा ही उबड़ खाबड़ रास्ता है, आप देख सकते हैं। अभी काम चालू है यहाँ पर, बहुत जल्द ना बिल्कुल सही बनने वाला है। ये जी ट्वेंटी के टाइम पे ही मतलब तैयार किया गया। और वो देखो दिख रहा होगा आपको, तो देखो यहाँ से Qutub minar का भी व्यू अच्छा आता है बिल्कुल। तो जैसा कि गाइस देख सकते हैं यहाँ पर भाई Jamali Kamali, कुल्ली खान Tomb और रेजिडेंसली, मतलब ये राजा वाजा के लिए था यहाँ पर। और काफ़ी मतलब चार पांच चीज़ें हैं देख सकते हैं। और अगर हाँ आना है किसी को टॉयलेट वॉयलेट लग रही है तो भाई यहाँ पर कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो गाइज हम आ गए हैं बलबन के मकबरे के पास, जो कि ये रहा। इस पता नहीं भाई यहाँ पर मतलब कुछ ऐसा है कि इनके बेटे की मतलब यहाँ पर जो थॉमस था उसका नहीं है यहाँ पर अभी। तो इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं भाई कि मतलब लगता है लोगों को कि यहाँ पर कुछ जिन है या ऐसा कुछ है। यहाँ पर लोग इत्र भी डालते हैं। हम थर्सडे वाले दिन आए हैं पर हमें तो कुछ ऐसा लगा नहीं। लोग जैसे कि बताते हैं कि जैसे वो गए तो उन्हें अलग अलग आवाज़ें आ रही हैं, कोई पीछे से धक्का मार रहा है। most haunted place में भी आता है मेहरौली का आर्कियोलॉजिकल पार्क। तो ये जैसे कि देख सकते हैं ये मतलब ये गेट है और पीछे की साइड पे ही देख रखे देख सकते हैं आप वहाँ पर जो मकबरा है दिख रहा होगा आपको, हाँ वो रहा। तो ऐसा कुछ मतलब यहाँ बताते हैं, पर मुझे तो ऐसा कुछ लगा नहीं, बल्कि मैं अकेले हूँ यहाँ पर, अकेले आ रखा हूँ और पूरा मतलब कुछ भी ऐसा नहीं लगा। पर जो बोलते हैं उनकी कहानियां हैं भाई, सच भी हो सकती हैं। हमने गार्ड साहब से बात की थी, वो भी यही बात बोल रहे थे, पर वो भी कह रहे हैं कि मेरे साथ भी कुछ ऐसा हुआ नहीं, जो लोग बताते हैं उनके साथ हुआ है। तो हो सकता है किसी ने एक्सपीरियंस किया हो ऐसा कुछ, उनको लगा हो, पर मेरे को तो नहीं लगा ऐसा कुछ। तो आए यहाँ पर घूमे, मस्त है एकदम, अच्छा दिख रहा है। अंदर अभी नहीं जाने देते, बंद कर दिया है यहाँ पर। पहले अंदर जाने देते थे, अभी नहीं जाने देते। मैं आगे आपको लेके चलता हूँ और बहुत सारी चीजें हैं वो भी आपको दिखाता हूँ। मैं जैसे देख सकते हैं पीछे दिख रहा है आपको। तो गाइस अभी हम आ गए हैं अपने सेकंड पॉइंट पे, Jamali kamali. तो जैसे कि ये देख सकते हैं Jamali kamali के बारे में पूरी चीजें लिखी हुई हैं। Jamali kamali masjid ये सोलहवीं शताब्दी से पहले बनाई गई थी। तो इसमें सोलहवीं शताब्दी से पहले नमाज वमाज सब पढ़ी जाती थी इस Masjid के अंदर। तो ये ऐसा दिखता है और उस साइड की तरफ Tomb है, ठीक है। तो ये ऐसा दिखता है कुछ, भाई काफ़ी बढ़िया है ये। और अभी चल के मैं दिखाता हूँ अंदर से कैसा दिखता है। अच्छा है, मतलब स्ट्रक्चर तो इन लोगों का सेम ही होता है वैसे। तो ये ऐसा दिख रहा है पूरा, देख सकते हो यहाँ पर। जैसे कि इस, इसकी हिस्ट्री ये है कि दो दोस्त थे Jamali kamali, तो उन दोनों के लिए राजा ने बनवाई थी ये Masjid. तो इसमें भाई पहले के मतलब नमाज भी होती थी सोलह शताब्दी से पहले। फिर उसके बाद ना मना कर दी गई इसमें नमाज़ पढ़ने के लिए, सम अदर रीजंस पता नहीं क्यों मना कर दिया गया। और आप देख सकते हैं वहाँ पर एक दरवाज़ा आपको दिख रहा होगा ऊपर जाने के लिए, पर ऊपर जाके ना लोग बहुत गंदी गंदी बदतमीज़ी करते थे, जैसे देख सकते हैं उन नाम वाम लिख देते थे, इसलिए अब ऊपर भी नहीं जाने देते। पर उन लोगों को शर्म आनी चाहिए इतनी बढ़िया चीज़ों पे ऐसी ऐसी हरकतें करने की ना, ये सब बहुत बेकार चीज़ें हैं। आप देख सकते हैं इनकी नक्काशी कितनी बढ़िया है, एकदम बेहतरीन दिख रही है। इसमें उर्दू लफ्ज़ों से लिखा हुआ है, देख सकते हो आप कितना बेहतरीन इसकी कारीगरी की गई है। तो जैसा कि गाइस इसके अंदर मैं घुस के देख रहा हूँ, भाई काफ़ी बड़ा है ये, इसके अंदर काफ़ी पानी उस टाइम पे आता होगा। तो ये वज़ू बनाने के लिए उस टाइम पे हुआ करता था। तो बहुत बड़ा है ये काफ़ी, देख रहे हो ना आप कितना बड़ा है। तो ऐसा कुछ है यहाँ पर, मतलब पूरा पानी है ऊपर अप लेवल तक होता था, मेरे सर से भी ऊपर है ये वज़ू खाना इसे बोलते हैं। तो अभी मैं अंदर आपको चल के दिखाता हूँ, अंदर लेके चलता हूँ। मैंने जूते उतार दिए क्योंकि मैं मुस्लिम हूँ, तो मैं Masjid के अंदर जूते पहन के नहीं जा सकता, इसलिए सबका अपना अपना धर्म है, तो सब अपने अपने धर्म को मानते हैं अच्छे से। तो गाइस देखिए अंदर से ऐसा कुछ दिखता है ये, क्या बेहतरीन है यार। सोलह शताब्दी से पहले बना था ये, बारह शताब्दी के करीब बना हुआ था। और अभी भी इसकी नक्काशी देखिए आप, क्या बेहतरीन ज़बरदस्त है। अभी भी ऐसी के ऐसी बिल्कुल कुछ भी नहीं हुआ। और भाई जो इसमें लिखी गई हैं सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं अगर आपको पढ़ना आता है तो रोक के। और अभी भी बिल्कुल वैसे की वैसी हैं। तो जैसा देख सकते हैं गेट है बंद कर दिया है। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं ये बिल्कुल Masjid के बराबर में एक ये बड़ा मकबरा है और काफ़ी सारी कब्र है यहाँ पर। तो ये भाई जिनकी होगी मेन उनकी उनकी ही मतलब कि कब्र होगी। तो ये देख सकते हैं अंदर से कितना बेहतरीन है, पर अंदर अब जाने नहीं देते, जैसे कि मैंने बताया बंदे शैतानी करते हैं अंदर आके, तो उनके चक्कर में और जो लोग जाना चाहते हैं वो नहीं जा पाते। तो गाइस जैसा कि देखिए हमारी थर्ड प्लेस आ चुकी है ये ये रहा फाउंटेन, और भाई उधर की तरफ Restaurant है, अभी चलेंगे उधर भी, वहाँ पर बैठ के आप अच्छा खासा मतलब व्यू ले सकते हैं। जैसा कि गाइस देख सकते हैं हम बोट हाउस आ चुके हैं, तो ये पढ़ सकते हैं इसके बारे में, यहाँ कुछ कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं। बाकी मैं आपको अंदर का नज़ारा दिखाता हूँ चल के। देख सकते हैं यहाँ से आपको नज़ारा दिख रहा होगा फाउंटेन का, और जस्ट इसके सामने आपका है कैफ़े। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मतलब कि पहले राजाओं ने खाना खाने वाने के लिए बनाया था यहाँ पर, पर अभी तक ना ये खाना वाना यहाँ बंद नहीं हुआ, सोलह शताब्दी से पहले का बना हुआ है। तो अभी अंदर अभी लेके चलूँगा मैं आपको, पर अभी फिलहाल यहाँ का देखते हैं, अभी फाउंटेन अपना देखते हैं जो कि बहुत बेहतरीन लग रहा है।
मैं ऊपर चढ़ रहा हूँ, यहाँ से ऊपर जाने का रास्ता तो है, ऊपर से दिखाता हूँ कैसा है यहाँ पर फाउंटेन। वो तो यार यहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन नज़ारा आ रहा है यहाँ से तो यार। तो ये देख सकते हो फाउंटेन क्या बेहतरीन है। और यहाँ पर कबूतर वबूतर के लिए दाने वाने भी डाल रखे हैं लोगों ने यार। और ये देखो सामने बिल्कुल क्या बेहतरीन सा लग रहा है देखने में नज़ारा इसका, देखो। और वो देखो यार <laughs> क्या बेहतरीन लग रहा है यार, कितना बढ़िया लग रहा है यहाँ पे आके ना, सुकून सा मिल रहा है मेरे को देखने में। तो जस्ट सामने हमारे Qutub minar और वोरा कैंटीन, ये रही कैंटीन। अभी हम अंदर चल रहे हैं और आपको दिखाते हैं वहाँ से बिल्कुल अच्छा नज़ारा। तो यार जैसे कि गाइस देख सकते हो यहाँ फ़ोटो शूट के लिए अगर आना है आपको तो यार बेस्ट प्लेस है फ़ोटो शूट के लिए भाई। क्या देखो अभी नज़ारे दिखेंगे यहाँ से आपको। ये देखो यहाँ पे आओ आप और यहाँ से बैठो और जो नज़ारे आपको मिलेंगे ना भाई, अलग लेवल के नज़ारे हैं यहाँ पर। बैठ के क्या ही सुकून मिलेगा। आप यहाँ पर आके अपना कॉफ़ी वॉफ़ी पी सकते हो और आराम से चिल कर सकते हो। और बैठ के ना यहाँ पर पाँच से दस मिनट बैठो, क्या सुकून मिलेगा। तो भाई काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हो, जैसा कि वीडियो में भी दिख रहा होगा, बहुत बेहतरीन लग रहा है। तो गाइज हमारा ये फोर्थ प्लेस है जो कि हम आ चुके हैं। बाकी दिखाता हूँ मैं आपको क्या है यहाँ पर और कैसा दिखता है यहाँ पर। <laughs> और तो जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर मोहम्मद कुली खां का मकबरा है ये। बाकी ये ऐसा दिखता है मकबरा, यहाँ पर घाट साहब बैठे हुए हैं। और उसके बाद आपको वो देखो Qutub minar बिल्कुल इसके बराबर में है यार, ऐसा दिखता है ये भाई मकबरा है जो मोहम्मद अली खां का बताया मैंने आपको। तो इसे सारी उर्दू में लिखाई है, देख सकते हो आप भाई कैसे बेहतरीन बना रखा है यार, मतलब अचंभे में रहता हूँ। और ये अंदर से कारीगरी कितनी बढ़िया की गई है इसमें, देख सकते हो आप। जान काफ़ी बड़ी जगह है ये। और ये देखिए एक और गुम्बद सा है ये, और उसके बाद अपना Qutub minar यहाँ पर, देश की शान। चलते हैं हम और देखते हैं क्या है वहाँ पर, कुछ देखते हैं, लेते हैं, खाते वाते हैं, दिखाता हूँ कैसा है। और अंदर से Restaurant का लुक भी दिखाता हूँ आपको क्या है इसका। तो जैसे कि गाइस देख सकते हैं हम आ चुके हैं अंदर कैफ़े में। तो कुछ ऐसा लगता है कैफ़े का लुक, वाइब यार अलग आ रही है यहाँ पर, कुछ शाही वाली वाइब आ रही है, ऐसा लग रहा है राजा वाजा है अपन। तो कुछ पूरा वाइब बहुत तगड़ा है यार, अच्छा लग रहा है Restaurant देखने में, काफ़ी बेहतरीन है। तो अभी कुछ लेते हैं, पेट पूजा करते हैं यहाँ से, और काफ़ी फ्रेंडली है, बजट में है। तो अभी हम देखते हैं Restaurant का लुक, क्योंकि अभी ये नया ओपन हुआ है तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और बाकी मेन्यू भी इनके काफ़ी अच्छे हैं, तो जैसा कि देख सकते हो उनके प्राइस।
काफ़ी बजट फ्रेंडली है। तो अभी हम कुछ ऑर्डर करते हैं इनसे। चिकन पैटी और एक कॉफ़ी ले ली है, तो समथिंग सत्तर और साठ इतने की पड़ी मेरे को। और यहाँ खुले में भाई खाना और क्या ही वाइब आ रही है यार, देख रहे हो वहाँ सामने Qutub minar और यहाँ बैठ के ऊपर में मैं खा रहा हूँ। तो आप फ्रेंड फैमिली के साथ आएँ तो क्या वाइब आएगी यार, यहाँ पर बहुत तगड़ी वाइब है, मज़ा अलग है। तो आप आएँ, ट्राई करें, यहाँ पर काफ़ी अच्छा Restaurant भी है इनका। मैं अपने मील को एंजॉय करता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ आपको वीडियो में। तो गाइज हम आ चुके हैं अपनी छठी जगह पे। तो ये रहा, तो ये है राजा की बावली, ठीक है। तो अभी अंदर चलते हैं, मैं इसके बारे में बताता हूँ आपको कुछ चीज़ें। जैसे कि तो जैसे कि गाइज ये देख सकते हैं आप, ये राजा ने बनवाया था लोगों के सैर सपाटे के लिए और काफ़ी बड़ा है और अच्छा भी है। ऊपर भी अभी आपको चल के दिखाएंगे हम। यहाँ अभी भी पानी है, पहले पानी के लिए ही बनाया था लोगों की सुविधाओं के लिए। यहाँ पर औरतों के टाइम पे आदमी नहीं आते थे और आदमी के टाइम पे औरतें नहीं आती थी, ऐसा कुछ है ये। बढ़िया लग रहा है देखने में, काफ़ी बढ़िया है। यहाँ बैठ सकते हैं आप आराम से, इंजॉय ले सकते हैं कुछ देर के लिए। और अभी ऊपर चल के दिखाता हूँ, वो भी है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो गाइस जीने यहाँ पर चार हैं, ऐसे ऐसे बने हुए हैं। तो अभी मैं इधर की साइड से नीचे से पूरा एक्सप्लोर करते हुए ऊपर की तरफ चलता हूँ। तो आओ, तो देख सकते हैं गाइस ऐसा है ये कुछ यहाँ से पूरा नज़ारा। भाई पानी अभी भी इसके अंदर बरकरार है, भरा हुआ है और अंदर से ऐसा दिख रहा है स्टेबल, ऐसा दिख रहा है, स्टेबिलिटी एकदम इसमें लग रही है। ये पूरा काफ़ी बेहतरीन लग रहा है देखने में। और अभी भी हल्का फुल्का इसमें काम चल रहा है, कुछ कुछ चीज़ें इसमें लग रही हैं, लाइटें लग रही हैं इसमें। तो अभी हम ऊपर चढ़ते हैं यहाँ से, आपको दिखाता हूँ ऊपर के नज़ारे। मैं तो इतना मोटा हूँ नहीं, जो मोटे लोग हैं वो इस जीने से नहीं जा सकते, वो उस मेन जीने से जाएं, पर हम तो यहाँ से चले जाएंगे भाई, काफ़ी पतले जीने हैं। और भाई मैं भी इसमें थोड़ा सा फंस रहा हूँ क्योंकि मेरे शोल्डर थोड़े वाइड हैं। तो हम ऊपर आ चुके हैं, बिल्कुल बढ़िया एकदम नज़ारा लग रहा है यहाँ से देखने में, काफ़ी अच्छा है। ऊपर से भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है घूमने में, यहाँ पर सुकून सा लग रहा है एकदम। ये देख सकते हो कुआं है यहाँ का भाई, काफ़ी गहरा है और इसके अंदर पानी भी है। तो देख सकते हो यहाँ से ना लोग पानी भरा करते होंगे उस टाइम पे, क्योंकि यहाँ पर जगह है। तो ऐसा कुछ दिख रहा है यहाँ से ऊपर से। और भी वहाँ लेके चलता हूँ आपको मैं। रास्ता देखो, एक इधर बैक साइड से भी है, तो ये बंद कर रखा है जो कि ये मेन गेट के लिए है। और एक तो ये वाला गेट था जो ऊपर चढ़ते हैं, भी थोड़ा पतला है। देखो गाइस ये मकबरा है यहाँ का, और भी है यहाँ पे एक जो कि बिल्कुल गुम्बद के नीचे है। अभी देखिए वर्क चल रहा है यहाँ पे, लाइटिंग वाइटिंग हो गई हो गई है। अभी अंदर से भी ऐसा दिखता है कुछ। आप आए घूमे यहाँ पर, बढ़िया है। फोटो वोटो शूट के लिए तो ठीक है यहाँ पर जगह। अभी ऊपर चलते हैं इस मेन वाले में, बिल्कुल पतले पतले जीने हैं इसके, आप देख सकते हैं यहाँ पर। मैं सबसे ऊपर में आ गया हूँ और यहाँ से जो दिख रहा है इधर की साइड पे एक Masjid है, वो दिख रही है मेरे को। एक मत है बड़ा वाला, बढ़िया लग रहा है। उन्होंने यहाँ पर कैसे लिखा होगा चढ़ के, देख रहे हैं ऐसे ढीठ ढीठ बंदे हैं क्योंकि यहाँ चढ़ के ये सब चीज़ें लिखते हैं, सब चीज़ें सही नहीं है। मैंने पूरा एक्सप्लोर कर दिया आपको, मैं थक भी गया यार। जगह से मैं यहाँ तक आ गया चढ़ चढ़ के, तो थक गया मैं। यहीं तक की वीडियो थी। अगर आप लोगों को घूमना है यहाँ पे तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा भाई, इस जगह पे आएँ और घूमें। तो गाइस जैसा कि मैंने सारी चीज़ें यहाँ के आपको एक्सप्लोर करा दी है, आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बताएं मुझे। और अगर कोई मुझसे पूछता है यहाँ पर घूमने आने के लिए, हाईली रिकमेंडेड है मेरी तरफ से, यहाँ पर आएँ आप घूमें भाई, बढ़िया है बिल्कुल प्लेस। जो मैंने आपको वो व्यू दिखाया था ना Restaurant वाला, वो तो भाई one of the best place लगा मुझे वहाँ पर। जो वहाँ पे भाई खुले खुले में वाइब आ रही है और फिर सामने Qutub minar, तो बहुत बेहतरीन लगा वहाँ के लिए। तो तो आप आएँ अपने फ्रेंड फैमिली कपल जो भी हैं, जैसे भी आना चाहते हैं आएँ और इन्जॉय लें यहाँ पर आके। तो बस गाइस वीडियो यहीं तक की थी, एंड करते हैं अभी अपना वीडियो को। तो अब मैं मेरे चैनल पे ऐसे ही अपना प्यार बताते रहे और जताते रहे।